प्रवत पठार मेदान पड़े प्यारे विद्यारतियों आज अपना टॉपिक रहने वाला है बिल्कुल एक नया चैप्टर और राजस्तान की भुगोल यहीं से वास्त्विक रूप से शुरू होती है जिस चैप्टर की बात करेंगे वो पीछे लिख रहा है बिल्कुल जी ह हम आज इसी चैप्टर की बात करेंगे राजस्तान के बौतिक पर्देश की बात करेंगे राजस्तान की एक टॉपिक कंप्लीट किया था हमने राजस्तान का इस्तती विस्तार राजस्तान की इस्तती विस्तार में केवल राजस्तान की सामाने जानकारी पढ़ने को मिलीती ह में जैसे राजस्तान की इस्तती विस्तार में राजस्तान की आकड़ती क्या है राजस्तान की इस्तती क्या है इसका विस्तार क्या है इसके चारों तरब की जो बॉटर थी वो हमने पड़ी अंतराष्ट ये अंतराज ये शिमाओं के बारे में हमने ऐसे टॉपिक पड़े थे पर आज जो अपना टॉपिक रहने वाला है वो है राजस्तान का बहुतिक प्रडिश राजस्तान का बहुतिक विवाजन क्या होता है जी राजस्तान के बहुतिक विवाजन की बात करेंगे अपन तो इसमें काफी मैत्वपून पॉइंट आएंगे इससे पहले है कि राजस्तान के बौतिक विबाजन के अंदर कौन-कौन सी चीजे पढ़नी चाहिए हमें किन पॉइंट को विशेत रूस से ध्यान रखना चाहिए उनके बारे में भी एपन चर्चा करने वाले हैं एक होता है कि राजस्तान के बोतिक पर्देश तो सीधा माइंड में एक क्यूशन आता है गराजस्तान के बोतिक पर्देश को चार बागों में डिवैड किया गया है और अपन सीधा पढ़ना शुरू कर देते हैं बिल्कुल नहीं आपन को कॉंसेप्ट पूरे किलिए रहोने तक आपन टोटल ही राजस्तान का बोतिक पर्देश का अध्यन करेंगे आप साथ में जुड़े रहे और जो भी मैं टॉपिक बोलूं और जो यहां मैं समझाओं उसको आप साथ में अपने नौट्स के रूप में तैयर करें क्योंकि बार-बार पढ़ा नहीं जाता है तो विगवारी आप अच्छे से पढ़ ले दिमाग में यह न रखे कि यह नई जोग्राफी है या पुरानी जोग्राफी है क्या होगा कुछ नहीं होगा जो पढ़ाया है वो सबसे बैस्ट है ठीक है नो जो वर्तमान में संभावित जो भी आंकड़े चेंज हुए हैं जो इस राजस्तान के बोतिक परदेश की जब भी बात आती हैं तो सबसे पहले दिमाग में क्यूसन आता है कि राजस्तान के बोतिक परदेश का विबाजन किस ने किया किस बंदे के वाइंड में आया था कि राजस्तान के बोतिक परदेश का विबाजन हो और जो आज हमें पढ़ किसको माना था कब-कब ये विवाजन हुए है कौन-कौन सी पुस्तक के अंदर इसका जेकर किया गया है और कितने-कितने भागों में बाटा गया है ये टॉटल ही इस टॉपिक में पढ़ने को मिलेगा चलो जी हम बात करते हैं सबसे पहले राजस्तान का बौतिक विवाजन यहीं शे हमारे चैप्टर सुरू हो जाता है और आज हमारे जो चैप्टर रहेगा राजस्तान का बौतिक विवाजन की बात करें तो देखो राजस्तान का जो बौतिक विवाजन है सबसे पहले मैं बात करू राजस्तान का बौतिक विवाजन सर्व पर्थम किसने क्या था राजस्तान का बोतिक विबाजन सर्व पर्तम वर्गी करन करने वाले कौन थे तो राजस्तान के बोतिक विबाजन का अगर अपन सर्व पर्तम वर्गी करन की बात करे तो सर्व पर्तम वर्गी करन करने वाले थे प्रोपेसर वीशी मिस्रा प्रोपेसर वीशी मिस्रा बहुत बार एक्जाम में पूछा गया है और ये बहुत अच्छा क्यूशन मन जाता है कि राजस्तान का सरोपर्तम बोतिक विवाजन किस ने किया था तो राजस्तान का सरोपर्तम बोतिक विवाजन करने वाले थे वीशी मिस्रा जो विशी मिश्रा ने राजस्तान का बोतिक विवाजन किया था वो सरोपर्थम किस बुक के दो अपन या फिर पुस्तक के दो किस पुस्तक में क्या गया तो जी उस पुस्तक का नाम दा राजस्तान का बुगोल ये जो वर्गिकरण किया गया है ये आपके राजस्तान का राजस्तान का भुगोल नामक पुस्तक में किया गया पुस्तक का नाम था आपके राजस्तान का भुगोल राजस्तान का भुगोल नामक पुस्तक में इसका वर्गिकरण किया गया अगला क्यूसन यह आता है दिमाग में कि जब यह क्या गया है तो कब क्या गया है तो कब की बात करें अगर अपन कब की बात करें कब क्या गया मैं बिल्कुल अपनी देशी बासा में राजस्तानी बासा में या हिंदी माध्य में पढ़ाने का प्रियास कर रहा हूं ताकि आपको समझ माजाए कि आप जब भी ऐसे टॉपिक पढ़ते हो तो आपके दिमाग में ऐसे क्यों सनाने चाहिए सरवपर्तम किस ने किया इसकी पुस्तक का नाम किया था यह सरवपर्तम कब किया गया तो यह राजस्तान का बोतिक विबाजन जब किया गया यह बात थी 1968 की 1967-68 में किया गया तो 1968 में यह किया गया किनके द्वारा किया गया प्रॉपेसर विशी मिस्रा द्वारा किस पुस्तक में किया गया राजस्तान का बोगोल नामक पुस्तक में कब किया गया यह 1968 की बात है 1968 की बात है तो अगला हमारे दिमाग में सिधा क्यूसन यही आएगा कि राजस्तान का बोतिक विबाजन है वो कितने भागों में क्या गया राजस्तान का बोतिक विबाजन कितने परदेश में राजस्तान का जो बोतिक विबाजन है वो कितने परदेश में क्या गया और यहां से सीधा क्यूसन आ जाता है अपने पास तो अपन बात करें राजस्तान के बोतिक विबाजन का जो इन्होंने वर्णन किया था वो साथ बागों में क्या था साथ परदेशों में कितने परदेशों में क्या गया भी साथ परदेशों में क्या गया वो साथ परदेश कौन कौन से है यहां से अगर आपके क्यों सुना जाए तो देखो पहला जो परदेश डिवाइड क्या था इन्होंने पहला परदेश है वो हो जाएगा आपके पस्चमी सुस्क परदेश राजस्तान का पस्चमी जो साइड है वो पूरा सुस्क परदेश है और इसे पस्चमी सुस्क परदेश के नाम से डिवेट कर दिया तो पहला जो बोतिक विबाजन किया गया है वो आपके पस्चमी सुस्क परदेश के नाम से किया गया पस्चमी सुस्क परदेश दूसरा जो बोतिक विबाजन जो परदेश डिवाइड किया गया है वो हो जाएगा आपके अर्द सुस्क परदेश अर्द सुस्क पर्देश अराम से समझे ना है बिल्कुल एक के कॉंसेप्ट साथ में किलियर होता जाएगा आपके तीसरा जो डिवेड किया गया वो हो गया आपके नहरी पर्देश और अभी इसको अपन मेप में अच्छे से समझ भी लेंगे चोता प्रोपेसर वी सी मिस्रा ने जो डिवेड किया गया वो हो गया आपके अरावली पर्वत्य पर्देश अरावली पर्वत्य पर्देश अरावली अरावली पर्वत्य पर्देश और पांच्छे नंबर पर जो डिवेड किया गया वो हो जाएगा आपके पूर्वी क्रिशी वर पूर्वी क्रिशी वर अध्योगिक पर्देश पूर्वी क्रिशी वर अध्योगिक पर्देश और छे नंबर पर जो डिवेड किया गया पर्देश था वो हो जाएगा आपके चम्बल बीहड छेत्र चम्बल बीहड छेत्र चम्बल छेत्र आपको पूरा कम्पलीटली अभी समझाएंगे और साथ नंबर और जो लास्ट नंबर की बात करें तो वो हो जाएगा आपके दक्षिन पूर्वी परदेश यानि की यहां पर समझना क्या है प्रोपेसर वीशी मिश्रा ने जो 1968 में राजस्तान का बोतिक विवाजन कया था राजस्तान की भुगल नामक मुस्तक में उसमें राजस्तान के बोतिक परदेश को आपने साथ बागों के अंदर डिवाइड किया था साथ बाग में पस्चमी सुस्क परदेश अर्द सुस्क परदेश नहरी परदेश अरावली परवत्य परदेश पूर्वी करसी वो उद्योगिक परदेश चम्बल बीहट छेतर और दक्षिन जो पूरवी करसी परदेश हैं इसको भी साथ मैं डिवेट किया गया अगर मैं बात करूं वो कौन-कौन से परदेश है तो आप समझे जो सातो परदेश का डिवेडेशन किया गया सातो परदेश को अगर अपन यहां पर समझने का प्रियास करे ठीक है यहां पर अगर अपन समझे इस बात को यहां से एक परदेश डिवेड किया गया यह आपके सुस्क परदेश हो गया सुस्क के बाद अपन बात करें तो यह जो उपर वाला हो गया यह नहरी परदेश हो गया और नहरी को यह वापस अगर अपन इधर डिवेड कर दे तो यह हो गया अर्द सुस्क पर्देश यानि कि सुस्क पर्देश, अर्द सुस्क पर्देश, नहरी पर्देश इधर अपना राजस्तान के अंदर अरावली परुतमल आ जाती है तो यह हो गया आपके अरावली पर्देश और अरावली के बाद अगर मैं बात करूँ तो यह हो जाएगा आपके दक्षनी पूरवी प्रदेश दक्षनी पूरवी करसी प्रदेश और इधर वाले में अपन बात करें तो यह बचछावा भागता वो आपके B head पड़िश हो गया और ये इधर है जो ये जो मैं dark blue color कर रहा हूं यह हुजएगा आपके चंबल B head और यह हुजएगा कर्सी पड़िश अगर अपने इसको आराम से समझे तो यह हुजएगा आपके यह आपके हुजएगा भी सुस्क पर्देश जो ये वाला पर्देश है ये सुस्क पर्देश हो जाएगा और ये जो उपर है ये नहरी पर्देश हो गया आपके और अर्द सुस्क पर्देश की बात करें तो ये वाला पर्देश है वो अर्द सुस्क पर्देश हो गया अपने बात कर लें यहां पर तो यह जो बीच में ब्लेक कलर दिख रहा है यह अरावली परदेश हो गया और अरावली के पास में ही बात करें अपन यह अरावली परदेश हो गया और अरावली के पास में अपन बात करें तो यह हो गया पूर्व करसी वो अध्योगिक परदेश पांच नमबर और डार्क बिल्यू है वो छे नमबर हो जाएगा आपके और साथ नमबर अगर दक्सिन पूरी पठारी परदेश की बात करे तो यह हो जाएगा आपके नमबर ओफ सेवन तो जो प्रॉपेसर वीशी मिसरा ने जो भाग डिवेड किये हैं मैंसे कह सकता हूँ कि यह नमबर एक यह आपके eton जएगा नमबर दो यह आपके नमबर ओफ टीन नमबर ओफ चार नमबर ओफ पांच नमबर ओफ छे और नमबर ओफ साथ यह टॉटल ही है वो आपके राजस्तान के बोतिक विबाजन की में बात करूँ तो जो साथ परदेश के अंदर राजस्तान का जो बोतिक विबाजन हुआ था प्रॉपेसर वीशी मिस्रा द्वारा ये सामने डाइग्राम में बिल्कुल आपको दिखाई दे रहे होंगे अगर मैं यहाँ पर इनके वापस नाम लिखूँ तो यहाँ आप समझते हो नाम के अंदर यह पस्चिमी सुस्क परदेश हो गया यह वाला जो परदेश हैं आपके पस्चिमी सुस्क परदेश है ये सकिंड नमबर अर्द सुस्क प्रदेश और टॉटल ही मोटे तोर पर ये साथ प्रदेश अपने डिवाइड किये गए प्रॉपेसर वीशी मिस्रा का अगर बोतिक विवाजन आ जाए है तो एक परसेंट भी आपके गलत नहीं होना छी अलांकि जो अपने एक्जाम में पढ़ते हैं वो हरिमांस अक्षेना और प्रॉपेसर तिवाडी सरका पढ़ते हैं जो 1994 के अंदर उन्होंने दिया था राजस्तान के पार्देशिक बोगोलिक इस्तियां पार्देशिक बोगोल के अंदर जो बुक थी उनकी पुस्तक थी उनमें डिवैट के था सर हम तो RBC के अनुसार पढ़ रहे हैं मद्य मिक शिक्षा बोड को मद्य नजर रखके जो नौट्स पढ़ाते हैं पढ़ते हैं तो उनकी भी एक बार बात कर लेते हैं अगर यहां पर मैं बात करूं इस चीज को समझना अभी तो मैंने प्रोपेसर वीशी मिस्त्रा के अनुसार पढ़ाया गया पर यहां चीज जो चीज मैं पढ़ा रहा हूं वो देखे आप बता रहा हूं कि अपने राजस्तान माद्य मिक शिक्षा बोड राजस्तान राजस्तान के माद्य मिक शिक्षा बोड राजस्तान माद्य मिक शिक्षा बोड मैं बात करूं आपके कक्सा नाइंद की राजस्तान माद्य मिक शिक्षा बोड के कक्सा नाइंद की बात करूं तो नाइंद की बुक है जिसका नाम है सामाजिक विग्यान सामाजिक विध्यान उनकी मैं बात करू अगर पेज नंबर आप 123 पर देखे उन्होंने राजास्तान का जो बहत्तिक विबाजन है वो पांच बागों में किया गया राजास्तान का जो बहत्तिक विबाजन है वो कितने बागों किया गया है पाँच बागों में किया गया पाँच परदेश के रूप में अगर राजस्तान की माद्य में एक शिक्षा बोर्ड को अपन मद्य नजर रखा कर बात करे तो वो पाँच बोतिक परदेश कौन कौन से है तो वो जो 5 बोतिक परदिस है है उसमें से नंबर 1 आप के हो जाएगा सुस्क मरुस्तलिय परदिस नंबर 2 पर में बात करू तो हो जाएगा अर्द सुस्क मरुस्तलिय प्रदेश और तेन नमबर पर माद्य में शिक्षा बोड़ के द्वारा बाटा गया है वो है आपके अरावली परवत्य प्रदेश और इन्होंने जो चार नमबर पर डिवाइड किया है वो हो जाएगा आपके पूर्वी मैदानी भाग या उत्तर पूर्वी के दुमें उत्तर पूर्वी मैदानी भाग मैदानी भाग उत्तर पूर्वी मैदानी भाग की बात कर लेते हैं और पांच नमबर पर इन्होंने डिवाइड क्या है वो जाएगा दक्षिन पूर्वी मैदानी भाग दक्षिन पूर्वी मैदानी बाग यानि कि कुल मिलाकर मोटे तोर पर बात करें मद्यमिक शिक्षा बोड के अनुसार जो राजस्तान के कक्सा नाइंद के अंदर एक बोतिक विवाजन दिया गया है उसके अंदर इन्होंने पाँच बागों में डिवाइड कर दिया है पाँच बाग ये पाँच परदेश आपके सामने है अगर अपन इसको मेप के अंदर भी देख ले क्योंकि अपन जो प्रॉपेसर हरिमों सकसेना और तिवाडी सरका अगर अपन पढ़ेंगे तो वो बिल्कुल इसका लगबग लगबग मिलता जूलता है लगबग मिलता जूलता ही है आपके पास में ठीक है चलो चलो अपन बात करते हैं अगर इन पाँच बोतिक परदेश की बात करें तो इन पाँच बोतिक परदेश में ये वाला जो एक बोतिक परदेश है इसको सुस्क बोतिक परदेश की रूप में ये हो जाएगा आपके अर्द सुस्क ये हो जाएगी आपके अरावली परवत्य परदेश और ये हो जाएगा नमबरो पाँच पूरी मैदानी बाग अगर मैं इसकी बात करूँ तो ये तो हो गया आपके सुस्क परदिश ये हो जाएगा आपके अर्द सुस्क परदिश उसके बाद ये हो जाएगी आपके अरावली परवत्य परदिश और अरावली के जैश्ट पांच में अपन बात करें तो ये वाल हो जाएगा आपके उत्तर पूरी मैदानी भाग और इसके जैश्ट पांच में बात करें अपन तो ये हो जाएगा आपके दक्षनी पूरी पठारी परदेश यानि कि ये हो जाएगा आपके नमबर एक, नमबर दो, नमबर तीन, नमबर ओव चार और नमबर ओव पांच ये जो माद temperibook शिख्षाबोड के अनुसार जो राजास्तान के बोतिक विवजन किया गया है वो बिल्कुल ऐसे किया गया है और पांच बागों में डिवैड़् किया गया है पांच बाग कौन कौन से हैं ये आपके सामने है पांचों बाग तो इसका भी अगर कहीं पूछा तो ने जाए फिर भी पूछ ले तो ध्यान रखना है तो इससे पहले हमने पढ़ा था वो प्रॉपेसर वीशी मिस्रा का पढ़ा था उसके بعد हमने पढ़ा है राजस्तान का जो मादे मीक शिकसा बोड के द्वारा जो कक्सा नईंड के अंदर एक विबाजन दे रखा है उसका पढ़ा है अब आदूनिक विबाजन की बात करें अपुन राजस्तान का आदूनिक वर्गीकरण की बात करें तो देखें राजस्तान का जो आदूनिक वर्गीकरण है वो किस ने दिया था हम बात करें यही पर तो राजस्तान का आदूनिक वर्गीकरण की बात करें तो सरोपर्तम राजस्तान का जो राजस्तान का जो आदूनिक वर्गी करण है आदूनिक वर्गी करण आदूनिक वर्गी करण करने वाले थे एक तो आपके आदूनिक वर्गी करण करने वाले एक तो थे आपके हरी मोहन हरी मोहन सकसेना सर तो हरी मोहन सकसेना और एक आपके थे प्रोपे सर पिवाडी सर तो आदोनिक राजस्तान का जो वर्गी करण किया था एक तो प्रोपे सर हरिमाउन सक्सेना सर और एक थे आपके प्रोफेसर तिवाडी सर जी सर ये आदुनिक वर्गिकरण कब किया गया और कौन सी पुस्तक में किया गया तो ये जो आदुनिक वर्गिकरण है ये आदुनिक वर्गिकरण की पुस्तक पूछे आपको कौनसी पुस्तक में क्या गया तो आदूनिक वर्गिकरण यह राजस्तान का पार्डेशिक बोगोल इस पुस्तक के अंदर आपने यह वर्गिकरण दिया था अगला क्यूसिन आपके दिमाग में यह आएगा सर अगर दिया है तो यह कब किया गया है अगर हम कब की बात करे कब किया अगर कब किया की बात करे कब की बात कर लेते हैं तो यह किया गया भी आपके 1994 के अंदर यह किया गया भी आपके 1994 में आदार किसको मना है तो जब यह वर्गीकरण किया गया है तो इसमें इन्होंने जो आदूनिक वर्गीकरण है आदूनिक आदूनिक वर्गीकरण का आदार आदूनिक वर्गीकरण का आदार आदूनिक वर्गीकरण का आदार किसको मना है तो इन्होंने आदूनिक वर्गीकरण का आदार मना है एक तो उच्छा वज को बड़ा इंपोर्टेंट है उच्छा वज क्या होता है आभी मैं बतूंगा एक तो इन्होंने माणना है उच्छावच को जलवाय। नदी वैसीन इन सबको इन्होंने आधार मानकर जलवाय। का वर्गिकरन किया था तो राजस्तान के अध्वनिक जलवाय। वर्गिकरन की बात करे तो आप क्या हरिमोन सक्षेना और प्रोपेसर तिवाडी सर पुस्त कौन सी थी राजस्तान का पारदेशिक बगोल कब किया गया 1994 में किया गया अधुनिक वर्गीकरण का आधार में किसको मान कर किया गया उच्छा बच जलवाईू नदी बैसिन छेतर इनको मान कर किया गया लाइस्ट आपके दिमाग में ये सवाल आएगा कि कितने भागों में किया गया आधुनिक वर्गीकरण है वो कितने भागों में कितने भागों में बाटा तो कितने भागों में बाटा है राजस्तान के आधुनिक वर्गीकरण के आधार पर इन्होंने चार भागों में बाटा कितने बागों में चार बागों में अब वो चार बाग कौन कौन से हैं उन चार बाग की बात करें तो इन्हों ने जो फ़र्ष्ट बाग लिया था उसका नाम रखा पस्चमी मरुस्तलिय परदेश जो फ़र्ष्ट बाग है उसका नाम क्या हो गया पस्चमी मरुस्तलिय परदेश यानि कि आदोनिक वर्गे करण के अधार पर जो पांच बाग डिवाइड किया गया उसका पहला बाग उगा जाए पस्चमी मरुस्तलिय परदेश दूसरे बाग की बात करें तो यह परवत्य परदेश और तीसरी अपन बात करें तीसरी अपन बात करें तो यह हो जाएगा आपके उत्तर पूर्वी मैदानी भाग मैदानी भाग और नमबर चार की बात करें तो आजाएगा आपके दक्षिन पूर्वी पठारी परदेश अब यहां पर समझना क्या है समझने वाली बात यह है कि इनों ने जो आदार बनाये था यानि कि आदुनिक वर्गीकरण का जो आदार दिया था हरिमाउन सक्सेना और तिवाडी सडने उसमें जो आदार दिया था एक तो उंचा वज का दिया जलवायू का दिया और नदी बैसिंचेतर का दिया उंचावज जलवयू नदी बैसिंचेतर तो देखो पस्चमी मरुस्तलिय परदेश परवत्य परदेश हमें देखने को मिला मैदान देखने को मिला और पठार देखने को मिला यानि कि इस बोतिक परदेश के अंदर मैदान भी है पठार भी है मरुस्तल भी है परवत भी है नदिया भी है तो ये सारी चीज़ें हमें इसको अंदर देखने को मिलेगी तो कुल मिलागर मोटे तोर पर इन्होंने चार भागों में डिवेट कर दिया कितने भागों में डिवेट कर दिया भी चार बाग की बात करें पर तो यह जो बीच वाला जो चैतर है यह अरावली परवत्य परदेश कर लाता है यह इदर वाला जो भाग है यह पूरा क्या कर लाता है आपके अरावली परवत्य परदेश और यह वाला जो भाग है यह हाडोती वाला छेतर हो जाएगा यह इसको थोड़ा मैं डार्क भी कर दूँ ये वाला ये पूरा हिस्सा हाडोती का इधर चम्बल भी हड़ छेतरा जाता है तो चार भाग कौन कौन से हो गए ये रहे आपके सामने एक भाग हो गए आपके पूरा है वो पस्चमी मरुस्तली परदेश हो गए और दूसरा इन्होंने जो भाग डिवाइड गया था ये हो गए आपके अरावली परवत्य परदेश अरावली के बाद बात करे पन तो ये हो गए आपके पूरी मैदानी भाग और ये हो गए आपके हाडोती का पठार यानि कि ये जो सम्पून भागे हैं या आपके हाडोती का पठार हो जाएगा कुल मिलाकर मोटे तोर पर चार भागों में डिवाइट कर दिया चार भाग आपके सामने रहे कौन-कौन से भाग है चार तो देखें नमबर भाग नमबर एक ये हो जाएगा भाग नमबर दो अरावली भाग नमबर तीन पूर्वी उतर पूरी मेदानी भाग और भाग नमबर चार हो जाएगा आपके दक्षिन पूर्वी पठारी पर्देश ये किन के अनुसार किया गया ये किया गया हरी मोहुन सक्सेना और प्रोपेसर तिवाडि सर द्वारा ठीक है न, अरिमों सक्सेना और प्रोपेसर तिवडिसर, अब यहां पर एक सब्द आया है कि उंचा वच, उंचा वच क्या होती है, इस उंचा वच को अगर अपन समझेंगे, तो आगे का जो राजस्तान का बोतिक परदेश हैं, उसे समझें बड़ा मजा आएगा, और इतना कॉंसेप्ट के लिए होगा कि एक सिंगल के उसन आपके गलत नहीं होगा, एक सिंगल के उसन भी आपके गलत नहीं होगा, तो जो अगला अपना रहेगा, वो रहेगा, उंचा वच क्या होता है, उंचा वच क्या होता है, इसको समझें, कहता है न, पर्थवी गोड है, पर् अपने बास समझाने पर्थवी उबड़ खाबड़ हैं कहीं पर बड़े बड़े पाड़ हैं तो कहीं पर नदिया हैं कहीं पर गेरे खड़े हैं गड़े हैं कहीं पर दरा रहे हैं कहीं पर पठा रहे हैं तो कहीं पर मैदान देखने को मिल रहा हैं पर्थवी का शेप उबडखाबड है अगर पर्तवी उबडखाबड नहीं होती तो पानी की निकासी कैसे होती समझो अगर ढाल बराबर होता सबी जगापर पर्तवी एकदम गेंद की तरह एकदम बॉल की तरह एकदम गॉल होती तो बताओ पानी का फी ढाल कैसे निर्बर होता उबर खाबड हैं कई पे ढाल होता है वो पानी का जो ढाल होता है वो ढलान की ओर होता है उपर से निचे की ओर जाता है तो उबर खाबड होता है परत्वी तो इस परकार से पानी की निखासी भी बन जाती है वो जो उबर बागों में कैसे पड़ सकते अपन समझ सकते अगर मैं परत्वी की एक सरचना बढ़ू परत्वी का टॉपेस्ट बाग और परत्वी का लोवेस्ट बाग लेकर मैं एक सरचना बढ़ू तो वो उंचा वच के अंदर आएगा और उंचा वच कैसा है परत्वी का वो अपन समझ परत्वी का अगर मैं उंच्छा वस समझाने का परियास करूं आपको कि अगर कि अगर परत्वी के अगर अपने उच्छा वच की बात करें चलो एक बार आप इस पूरी स्रचना को समझने का परियास करें कि आखिर में कहना क्या चाह रहा हूं परत्वी के उपरी भाग की बात करूँ मैं तो यहां सगर में लूँ यह परत्वी का उपरी भाग हो गया यह परत्वी का आपका क्या हो जाएगा भी उपरी भाग हो जाएगा ठीक है ना अगर इसको मैं और डिवाइड कर दूँ ऐसे समझा आप यह हो गए आपके सबसे उपर हो गया भई परवत सबसे उपर की मैं बात करूँ नमबर एक यह हो गया आपके परवत्य भाग परवत्य भाग परवत के बाद अगर मैं बात करूँ तो नमबर दो पर मैं अगर बात करूँ यह हो गया आपके पठारी भाग पठारी बाग और नमबर में तीन की बात करूँ तो यह हो गया आपके महादी पे ढाल महादी पे ढाल कह सकते हैं सर हमने इसको महादी पे ढाल क्यों किया क्योंकि यह मैंने समुन्दर तल से लिया है तो समुन्दर तल के इस तरफ जो जल हो वाला भाग होगा ये मासागरिय बाल कहलाएगा और जो उपर होगा वो इस तलिए भाग होगा वो मादी पिय भाग होगा यानि कि मैं इसे मादी पिय भाग कह सकता हूँ इस वाले परदेश को यह हो जाएगा आपके महादीपिय भाग महादीपिय भाग यह आपका कौन सा भाग हो जाएगा भी महादीपिय भाग हो जाएगा महादीपिय भाग ठीक है चलो अगर यह महादीपिय भाग है तो यह महादीपिय ढ़ाल हो जाएगे और ये महादीप्य ढाल है तो ये जो महादीप्य मैदान हो जाएगा नमबर चार की में बात करूँ इस वाले पॉइंट की नमबर चार की में बात करूँ तो ये हो जाएगा आपके महादीप्य मैदान ये हो जाएगा आपके महादीप्य मैदान अगर कोई पानी पहाड परवस से गिरता है तो पठार पर आता है पठार से माधी भी ढालके माध्यम से वो मैदान में आता है और मैदान से वो पानी नीचे समुंदर में जाता है यानि कि यह अपने सामने है वो समुंदरिय भाग है कैसा भाग है वही समुंदरिय भाग है न अगर अपने बात करें तो यह अपने सामने आ जाएगा समुन्दरी भागा जाएगा यह जो भाग है यह आपके समुन्दरी भाग है यहां तक अगर आपके रेलवे स्टेशन वगर गये हो तो वहां पर लिखावा मिलेगा आपको कि यह जो दूरी है वो समुन्दर तल से यह जो दूरी है वो समुन्दर तल से तो समुन्दर का तल कोण सा होता है यही तो होता है समुन्दर का तल कोई निचे वाला भाग नहीं होता है जो सबसे उपरी जो समुन्दर यानि की पानी की जो सतो होती है वही समुंद्रिय तल वाला भाग होता है ठीक है ना अच्छे से समझना का प्रियास करना अभी तो मैंने चार भाग लिखाया ना अब ये जो समुंदर है समुंदर के अंदर पानी इकटा होता है अब समुंदर के अंदर जो गहरी-गहरी खाये होती है जो समुंदर में घहरी घाटी होती है उसे गर्त का जाता है उसे क्या का जाता है उसे गर्त का जाता है ये टोटल ही समुंद्रिय भाग हो गया ये आपके सामने टोटल ही समुंद्रिय भाग हो गया सर आप इतने दिरे पढ़ा रहे ह Japanese दिरे नहीं पढ़ा रहा हूं मेरी पढ़ाने की स्पीड एकदम सही है आप लोग भी स्थसाथ चाहले साथ में एसा डाइग्राम त्यार करें तब आपकी भी जितनी स्पीड परियास करें और डाइग्राम को बनाने का क्या करें परियास करें तो देखो यह हो गया यह समुंदर के अंदर गर्थ हो गए समुंदर के अंदर जो गेरे खड़े होते हैं उसे गर्थ कहते हैं या गेरी खाई होते हैं उसे क्या कहते हैं गर्थ तो तीसरा जो पॉइंट बन है हमारा यह वाला जापर इस्तल और समुंदर दोनों एक दूसरे को मैच करते हैं वो जाएगा आपके तट्य परदेश वो कौन सा परदेश हो जाएगा तट्य परदेश तो पांच नंबर पर मैं बात करूं तो यह तट्य परदेश हो गया कौन सा परदेश हो गया तट्य परदेश तट्य कौन सा हो जाएगा जापर इस्तल और जल दोनों आपस में मिलेंगे अब अपन छे नंबर पर बात करें छे नंबर पर बात करें तो यह जो ढालान दिखाई दे रहा है यह तिर्चे आकार का जो ढालान दिखाई दे रहा है छ इसा मज़माया यह हो जाएगा आपके महासागर्य ढल और जो यह निच्छ जो मैदान टाइप दिख़ी दे रहा है आपके यह हो जाएगा आपके महासागर्य मैदान महा सागरिय महा सागरिय मैदान और ये जो आठ नमबर पे ये जो आपको भाग दिखाई दे रहा है ये हो जाएगा आपके महा सागरिय महा सागरिय गर्त महा सागरिय गर्त अबलिक खाई या तो आप गर्थ क्यों इसे या फिर आप खाई कह सकते हो यानि कि इस पर्त्वी का जो सबसे नीचे वाला पॉइंट है सबसे नीचे बाग है वो गर्थ है और पर्त्वी के सबसे टॉपेस्ट में जो बाग है वो परवत है यानि कि पर्त्वी की सरचना मैं बात करूँ तो सबसे उपरी बाग परवत है और सबसे जो नीचे बाग है वो आपके गर्त हो जाएगा और जो ये नीला कलर का आपको दिखाई दे रहा है जो ब्ल्यू कलर का आपको दिखाई दे रहा है ये आपके महा सागर ये भाग हो जाएगा ये आपके हो जाएगा महा सागर या फिर समुन्दर कह सकता हूं महा सागर या फिर अपन कह सकते हैं यह आपके समुंदर हो गया, क्या हो गया भी, समुंदर, और इसका जो सबसे उपरी सता होता है, वो समुंदर तल गयलाता है, अगर कोई भी अपन दूरी नापते हैं, तो यह समुंदर तल से नापते हैं, अगर अपन इसको ऐसे डिवाइड करें, अगर इस चीज़ को अपन शिदा ऐसे तट बाग से अगर अपन डिवाइड करना चाहे इसको यह लो तो इदर वाला जो भाग बचेगा यानि कि जो इदर वाला भाग है यह तो हो जाएगा आपके महादीप यह भाग या फिर इस तलिए भाग इस तलिए भाग और जो इदर वाला जो भाग बचेगा यह तो हो गया आपके महादीप यह भाग यानि कि इस तलिए भाग ठीक है इस तलिए भाग यह तो हो गया आपके इस तलिए भाग और यह हो जाएगा आपके जलिए भाग और जलिए भाग को का जाता है महासागर जलिए भाग को क्या का जाएगा महासागर और इस तलिए भाग को का जाता है महादीप तो इसलिए तो ये माधीप ये भाग हो गया और ये मासागरिय भाग हो गया ये मासागरिय मैदान ये मासागरिय ढाल ये माधीप ये मैदान और ये माधीप ढाल तो माधीप ये माधीप ढाल कैसे तो ये जो संपूर्ण पर्थवी का उच्छा वच है ये संपूर्ण पर्थवी का क्या है आपके पूंचा वज़ें समझ में आया होगा आपको परवत, पठार, डाल, मैदान, तट्य परदेश सबसे important है ये तट्य परदेश कि जो तट्य परदेश होता है वो इन दोनों के मद्ध्य होता है अपने कहता है ना तट ये भाग तट ये पर्देश ठीक है ना तो तट होता है समुंदर और पर्थवी के इस तल के दोनों भाग के एकदम बीच में तो ये इधर हो गया इसके इधर वाला जो जाएगा माधिव इधर जाएगा मासागर कोई भी चीज अगर समुंदर तल से अपने दूरी देखे तो यहां से पॉइंट होगी समुंदर तल की जो दूरी होगी वो यहां से आपके नॉट आउट होगी ठीक है ना इसके बाद हमें क्या देखने को मिल सकता है कि सर यह समुंदर तल है तो इस समुंदर तल के उपर कौन-कौन सी गटना देखने को मिलेगी अगर समुंदर तल के उपर की बात करें तो माल लेते हैं कि यह आपके समुंदर तल है यह हो गया आपके समुंदर तल यह हो जाएगा आपके समुंदर तल और समुंदर तल के बाद बात करें तो सबसे पहले आपके आएगा मैदान समुंदर तल में अपन बात करें तो सबसे पहले आपको क्या देखने को मिलेगा मैदान मैदान के बाद अगर कोई चीज देखने को मिलेगी तो वो होगी आपके पठार पठार के बाद कोई चीज देखने को मिलेगी तो वो हो जाएगी आपके पहाडी क्या हो जाएगी भी पहाडी पहाडी के बाद कोई चीज देखने को मिलेगी तो वो हो जाएगा पहाड पहाड एकदम सिद्ध होते हैं यह हो गए पाहड और पाहड के उपर भी कोई चीज देखने को मिलेगी तो वो हो जाएंगे आपके परवत क्या हो जाएंगे भई परवत सर हम कैसे डिसैड करेंगे कि यह पाहड है या फिर परवत है चलो यह तो गया आपके मैदानी भाग यह ओगया आपके मैदान मेदान के बाद अपने बात करें दिये हो गया आपके पठारी भाग यह हो गया आपके पहाड सुरी पहाडी पहाडी के बाद बात करें तो यह हो जाएगा आपके पहाड और पहाड के बाद बात करें तो यह हो जाएगा आपके परवत यह मैं समुंदर तल से बात कर रहा हूँ है ना यह जो जितनी भी बात करें अपन समुंदर तल से बात करें समुंदर तल से यह वाला जो भाग हो जाएगा यह आपके पठारी भाग हो जाएगा ये पठारी के बाद ये आपके पहाडी हो जाएगी और पहाडी के बाद अपने बात करें तो ये आपके पहाड हो जाएंगे और पहाड के बाद भी अगर अपने बात करें तो ये आपके परवत हो जाएंगे क्या हो जाएंगे परवत तो मैदान पठार पहाड परवत और पाड़ी तो हम कैसे डिसेड़ करेंगे कि यह मैदान है यह पाड़ी है या पठार है माली जागे गुरू सिकर परवत है या पाड़ है हम कैसे डिसेड़ करेंगे यहां पिर माउंट एवरेस्ट है वो परवत है या पाड़ है यहाँ पर हम बात करें गोराम जी है लीला गड़ है तारा गड़ है आपने जर्गा है रागा है यह परव्ध है या पाड़ है हम कैसे डिसेड करें आप इसे decide करें आप इनको ऐसे decide करेंगे कि अगर अगर इसकी उंच्छाई जीरो से 300 मिटर है तो ये मैदान करेंगे अगर इसकी उंच्छाई 0 से 300 मिटर है तो ये मैदान कलाएंगे अगर इसकी उंच्छाई 300 से 600 मीटर है अगर इनकी उंच्छाई 300 से 600 मीटर है तो वो पठारी बाग कलाएंगे अगर इसकी उंच्छाई 600 से 1800 मीटर तक की है अगर इनकी उंच्छाई है वो 600 से 1800 मीटर तक की है तो ये आपके पहाड कहलाएगी अगर ये ये उच्छे आपके 1800 मीटर से लगा कर 27, 2700 मीटर तक की हो तो ये आपके पहाड कहलाएगा और अगर ये दूरी है ये उच्छे ही है ये 2700 मीटर से भी जादा बन जाए तो वो क्या कहलाएगा परवत देखो कितना लोजिकली अपने याद कर लिया है बिल्कुल अभी तक तो हमने कुछ पढ़ा भी नहीं है फिर भी हम उनको याद हो गया क्या याद हो गया कि 0 से 300 मेटर तक मैदान 300 से 600 तक पठारी बाग 600 से 1800 तक हो जाएगा पहाडी और 1800 से 2700 तक हो जाएगा पहाड और 2700 पलस की बात करें तो हो जाएंगे अपने परवत क्या हो जाएंगे भई परवत तो देखो हमने परवत वाला भी मेटर समझा है अभी तक हमने जो चीजे पढ़ी है वो चीजे समझा आप राजस्तान के बोतिक परदिस शुरू करने के बाद जो जो चीजे हमने पढ़ी है वो देखा आप हमने सबसे पहले पढ़ा है प्रोपेसर वी सी मिस्रा का जो राजस्तान का सवरोपर्तम बोतिक परदिस उसके बाद पढ़ा हमने मादे में अंदर पढ़ना पड़ेगा आपको यहां रिया से सीधा concept क्यूशन आता है पठारी भाग की कुल उच्छी कितनी होती है मैदानी भाग की कुल उच्छी कितनी होती है परवत्य भाग की कुल उच्छी कितनी होती है तो simple सा सीधा क्यूशन बन सकता है नो डाउट आपके एक्जामें डेट परसेंट ये क्यूशन बन सकता है तो आपके कॉंसेप्ट के लिए रहने छे रटने वाला बेस छोड़ो कॉंसेप्ट के लिए करो